Hello everyone, welcome back to my vlog. आज है 11 अप्रैल और 11 अप्रैल का ये व्लॉग पार्ट 2 है। पार्ट 1 ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुकी हूँ। सो हम लोग निकल गए हैं हासन से बुआ के घर जाने के लिए और ये जो रोड है ये है हासन मैसूर हाईवे। तो ये सारा जो है इंडस्ट्रियल एरिया है। आप लेफ़्ट हैंड साइड में जो ग्रीन कलर का सिलिंड्रिकल स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये पूरा जो है ये बियर फैक्ट्री है यहाँ पे। और इसी रोड में आगे जाने से जॉकी का फैक्ट्री है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम का है, ऐसे बहुत सारे फैक्ट्रीज हैं यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। सो ये एरिया पूरा ऐसा है और देखने में इतना ऑसम लगता है ये एरिया। तो पहले हम लोग जाएंगे मधु जी की छोटी बुआ के घर, यानी कि राखी रक्षित के घर, और बस उन लोगों के घर वाले रोड में हम लोग एंट्री कर चुके हैं। अब फील हो रहा है कि हाँ, हम लोग गांव में आ गए हैं। बहुत ही अच्छा ग्रीनरी दिख रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, बिल्कुल पॉल्यूशन फ्री एरिया है। आप कितना भी सिटी में रह लीजिए, लेकिन आप जब गांव आएंगे ना तो आपको सच में बहुत अच्छा फील होगा। I think हमारे सभी इंडियंस को तो 100% ये फील होता होगा गांव आकर के, जैसा कि मुझे भी फील होता है। मैं अपने वहाँ मायका वाला गांव तो नहीं जा पाती हूँ, बट एटलीस्ट यहाँ के गांव में कभी कभी मैं आती रहती हूँ, तो मुझे अच्छा लगता है यहाँ पे। सो बिल्कुल देखिए, वो जो धान को काटते हैं ना और उसमें जो उसके स्टेम्स रहते हैं वो सभी जो एक जगह इकट्ठा करते हैं वो सभी ऐसे ही रखे हुए हैं और बिल्कुल गांव जैसा फील होता है। गांव है तो गांव जैसा ही फील होगा। और कोकोनट ट्रीज़, ये जो है ये है साउथ कर्नाटका का गांव। और ये जो लेक आप देख रहे हैं ये पूरे गांव में एग्रीकल्चर जो होता है, जो जिसमें पानी चाहिए होता है हम लोगों को खेती करने के लिए, वो सारा पानी इसी लेक से आता है। और यहाँ आप राइट हैंड साइड में देखेंगे तो थोड़े दूर में आपको एक टेम्पल दिखेगा, वो बहुत ही अच्छे से उसमें कार्विंग किया हुआ है। खैर साउथ इंडिया के टेम्पल में वैसे भी कार्विंग बहुत ही खूबसूरत होता है, तो मैं कभी अलग से उसका व्लॉग बनाऊंगी, आज तो नहीं बना पाऊंगी, आज बहुत ही जल्दी में है तो हम लोग को यहाँ पे जाना है, उसके बाद फिर से बड़ी बुआ के घर जाना है, तो उतना टाइम नहीं है और उसको अच्छे से बनाना तो बनता है वो टेम्पल का व्लॉग, तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। And see finally we reached Rakshit के घर पे, और रक्षित वहाँ पे खड़ा है, उनके फादर भी वहाँ पे ही खड़े हैं सामने। और ये जो राइट हैंड साइड में देख रहे हैं ये रक्षित का घर अभी बन रहा है, कंस्ट्रक्शन चल रहा है। And he is telling namaste to everyone.
तो चलिए फिर आप लोगों को भी लेके चलती हूँ रक्षित के घर में। अभी पूरा तो नहीं बना है, कंस्ट्रक्शन चल ही रहा है, तो सभी जगह काम ही चल रहा है अभी। और यहाँ पे भी टाइल्स वर्क चल रहा है, फ्लोरिंग वर्क चल रहा है। तो चलिए दिखाती हूँ। ये मेन डोर ऑलरेडी सेट हो चुका है यहाँ पे, और अंदर में आज ये पूरा टाइल्स लगाया गया है, तो इस वजह से पूरा क्यूरिंग किया है, तो पूरा पानी और पानी के साथ जो सीमेंट होता है वो पूरा ऐसे ही दिख रहा है। सो ये बस सेट होने तक ऐसे रहेगा, उसके बाद इसको हटा देगा, क्लीन कर देंगे। एंड ये देखिए, ये भी घर कंप्लीट होने के बाद मैं दिखाऊंगी आप लोग को अच्छे से, क्योंकि ये घर सच में बिल्कुल फार्म हाउस की तरह दिखता है। और इसमें ख़ास बात ये है कि जो पहले का घर बना हुआ था उसको ही रिनोवेट किए हैं और हाफ में फिर से बनाया गया है। तो ये बहुत ही चैलेंजिंग प्रोजेक्ट था एक्चुअली, और है भी, यही सोचिए, मतलब जो मेन काम था वो तो हो गया है, इसलिए मैं था बोल दी, बट एक्चुअली ये है बहुत ही amazing project. I think first time इस टाइप का प्रोजेक्ट हम लोग किए हैं, और ये खुद का घर का है, मतलब खुद के रिलेटिव का घर का है, तो और भी बहुत ही अच्छे से सोच के किए हैं इसको। बहुत ही खूबसूरत सा आएगा फाइनली बनने के बाद, तो I am definitely sure बहुत ही खूबसूरत लगेगा ये। एंड अभी ये देखिए, ये पूरा मिट्टी का था, उसके ऊपर से प्लास्टरिंग किया गया है एंड ऊपर पूरा मैंगलोर टाइल्स डाला गया है। और ये एक और रूम है, तो बस आपको पूरा तो मैं बाद में दिखाऊंगी। तो चलिए अब हम लोग निकल गए हैं बड़ी बुआ के घर, और सीनरी आप देख सकते हैं, अमेजिंग सीनरी है, you can enjoy. ये सारे प्लेट्यू एरिया है, तो बहुत ही अच्छा ग्रीनरी आ चुका है उसके ऊपर एक्चुअली। एंड सभी हिल्स के ऊपर ना यहाँ पे लगाया हुआ है विंड मिल्स, तो वो बाद में मैं दिखाऊंगी आपको। एंड हम लोग पहुँच गए हैं और ये बगल में है काऊ को रखने का घर। तो चलिए फिर हम लोग कर लेते हैं लंच, क्योंकि भूख एक्चुअली बहुत ज़्यादा लगी हुई है, तो वेट करने के लिए बिल्कुल मन नहीं हो रहा है। तो मैं बाकी चीज़ आपको बाद में दिखाऊंगी, और चलिए पहले लंच करते हैं। सो ये है रागी मुद्दे, जो कि फेमस है साउथ कर्नाटका का, और वो मुझे खाने के लिए नहीं होता है, मोमेंट लोग बहुत अच्छे से खाते हैं उसको। तो अभी मैं खाऊंगी सिर्फ राइस एंड चिकन के साथ जो ग्रेवी होता है एंड चिकन, वो ही खाऊंगी। बस मैं बहुत ज़्यादा नहीं खा पाती वैसे भी चिकन और ये सब जो होता है ना वो मुझसे उतना ज़्यादा खाने नहीं होता है। थोड़ा कबाब जैसा चीज़ होता है ना तो मैं फिर भी खा लेती हूँ, बट थोड़ा ग्रेवी वाला बहुत मुश्किल होता है खाने। बट मैं जितना भी खा रही हूँ खाना बहुत टेस्टी है, चिकन बहुत टेस्टी बना है, सो मैं फिर भी थोड़ा अच्छे से खा ले रही हूँ।
ये देखिए, दिखाती हूँ आपको, देख के आपको लग रहा है ना डिलीशियस चिकन, मुंह में पानी तो ज़रूर आ गया होगा जो भी नॉन वेजिटेरियन होंगे। और फिर लंच हमारा हो गया है और हम लोग बैठ के मस्ती कर रहे हैं। और ये जो बेबी है वो बुआ के बेटे के बेटे हैं, तो उसके साथ ये लोग बहुत बदमाशी कर रहे हैं। उसके दांत टूट गए तो सभी लोग उसका मजाक बना रहे हैं। सो it's normal, हम लोग के भी छोटे थे तो यही हाल था हम लोग का। एंड मोमेंट देखिए, बच्चों के साथ बिल्कुल बच्चे बन के मस्ती करते हैं। So he is doing his work now.
उनको नहीं पता।
So हम लोग का लंच भी हो गया है, मस्ती भी हो गया है। तो अब दिखा देती हूँ आपको घर के चारों साइड का व्यू। और वो देखिए सामने आपको दिख रहा होगा सारा विंड मिल्स है सारे माउंटेन्स पे। सो ये बहुत चारों साइड से ऐसा ही, ये बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे भी आप थोड़ा नज़दीक से देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा नज़दीक तो मैं नहीं जा पा रही हूँ, बट इतना नज़दीक से दिखा पा रही हूँ। और रास्ते में ही मुझे ये देखिए कुछ दिखा, आप लोग को दिख रहा है, थोड़ा गौर से देखिए, पीकॉक है। और यहाँ इस जंगल में ना बहुत सारे पीकॉक है। और हम लोग फिर से आए हैं छोटी बुआ के घर, और ये स्टोर रूम है जहाँ पे कुछ हेंस भी है। तो कहाँ कहाँ ऊपर चढ़ के बैठे हुए हैं ना, इसके छोटे छोटे बेबीज अभी नहीं है। लास्ट टाइम मैं आई थी ना तो थे, बहुत अच्छे से मैं खेली थी उसके साथ। और रक्षित यहाँ पे सब कोई को देने वाला है कोकोनट वाटर।
शेर क्या बियर पी रही है?
Coconut water. सो अभी हो रहा है 7:30 और अभी हम लोग घर आ गए हैं। बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गए हैं, तो काम कुछ भी नहीं किया है, बट ना बैठे बैठे ही थक गए I think, मुझे लगता है आज। <laughs> पता नहीं। और मतलब बहुत बहुत देर तक ही बैठे हैं और बैठे बैठे मतलब ऐसा लग रहा था ना बस अब गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई ना कि जैसे ही खाना खाए ना ऐसा लग रहा था अब बस अब यहीं सो जाए, कोई बस तकिया दे दे और बस सो जाऊँ मैं, <laughs> ऐसा था। तो अभी हम लोग आ गए हैं और मैं चेंज करती हूँ एंड then मिलती हूँ आप लोगों से।
ಜನರ ಚಪ್ಪಾಳೆ ತಗೊಳ್ಳೋ ಪಾರ್ಟಿ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಮಾತು.
ನಾನು ಪಾಲಿಟಿಕ್ಸ್ ಬಂದು ಹೆಂಡತಿಗೆ ಮಾತ್ರ ನಿದ್ದೆ ಮಾತ್ರ ಇದ್ದಿದ್ದು.
अज्जी शेयर क्या कर रही?
ಹಲೋ, ನಾಳೆ ಸಂಜೆ 5:30ಕ್ಕೆ.
टीवी ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಅಜ್ಜಿ ಜೊತೆ।
ಮಹಾತಾಯಿ ನಮ್ಮ ಮನೆ ಬಗ್ಗೆ ಬರೀ ವಿಷನೇ ತುಂಬಿಕೊಂಡಿದೆ. ಹಲ್ಲಿಗೆ ಹಲ್ಲು, ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಣ್ಣು, ರಕ್ತಕ್ಕೆ ರಕ್ತ, ಸೇಡು ಅನ್ನೋದು ಮಕ್ಕಳಾಟ ಅಲ್ಲ.
अच्छा, ये क्या कर रही? मसाज कर रही?
ಚಿಂತೆ ಮುಗಿಸೋದಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಹತ್ರ ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಐಡಿಯಾ ಇದೆ.
क्रीम क्रीम क्रीम, यही फ्री टाइम में आराम से ऐसे लो और ऐसे डालो और ऐसे मसाज करो।
ಅವಳಿಗಿಂತ ದೊಡ್ಡ ನೀವು ಸಣ್ಣ ಐಡಿಯಾ ವರ್ಕೌಟ್. ನಮ್ಮನೆ ಯುವರಾಣಿ ನಾಳೆ ಸಂಜೆ 6:30ಕ್ಕೆ.
And you got the soft skin.
Okay, हमको भी ऐसा ही करो।
ರಾಜೀವನ ಕನಸೆ ನೆನಪಿಗೆ ದಾರಿಯಾಗತ್ತಾ?
खुद से कर लीजिए मम्मी, ये लीजिए क्रीम और कर लीजिए।
ಆ ಬಳೆಗ ಏನ್ ಹೇಳ್ತಿದೆ ಅಂತ ಕೇಳೋಕು ಮುಂಚೆ. <laughs>
आज का व्लॉग मैं यही ख़त्म करती हूँ। मिलती हूँ आप लोगों से मेरे नेक्स्ट व्लॉग में। टिल then अगर आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी मैं नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें।